नमुश्कार में उप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है बिहार में जमीन के नक्षे को लेकर जल्द ही एहम बदलाव होने वाला है क्योंकि ताजा जो खबर निकल करके सामने आई है उसके अनुसार बिहार में रियत को अपनी जमीन का नक्षे के लिए सरकार के किसी भी कार्याले के चकर अब नहीं लगाने होंगे रियतों को उसकी जमीन का नक्षे घर पर पहुचाने वाली योजना का शुभारम बिहार में अब कभी भी हो सकता है हालाकि यह पहला मौका नहीं है जब बिहार वासियों को ये सौगात मिलने वाली थी बरकि जुलाई के महीने में भी इस सुविधा का लाब लोगों को दिया जाना था लेकिन कुछ तक्नीकी कारणों से योजना की लॉंचिंग को टाल दिया गया है अब केवल उधगातन की उपचारिकता रह गई है इसको लेकर राजस्वेबं भूमी सुधार विभाग ने सभी प्रकार की तक्नीकी बाधाओं को दूर करने का काम कर लिया है यानि कि अब उमीद यही है कि बिहार जमीन के नक्षे को घर पर पहुचाने वाला पहला राज्यों बन कर सामने आएगा वर्तमान समय की बात करें तो पूरे देश में अभी कहीं भी यह विवस्था नहीं है कि जिरो साइज में नक्षों को ओन्लाइन ओर पेमिंट करें और सरकार घर के दर्वाजे तक उसको डाक के माध्यम से पहुचाए अक्सर यही देखा गया है कि जब भी बात जमीन के नक्षे से जुड़ी आती है तो अधिकतर राजीयों में लोगों को अपनी जमीन के नक्षे आधी के लिए राज़स्व कार्यालियों तक कई दिनों तक भागदौर करनी पढ़ती है बिहार में लोगों को नक्षा लेने गुलजारबाग सरवेक्षन कार्याले आना पढ़ता है वहाग की जो वर्तमान योजना है उसके अनुसार 3 नक्षे 1.500 रुपे में लोगों के घर पर पहुचाए जाएंगे कंटेनर की कीमत 35 रुपे तैकी गई है वही डाक शुर्क 100 रुपे के आसपास तैकी आ गया है ऐसे में अब अगर आप भी नक्षे की ओन्लाइन डिलिवरी करवाना चाहते हैं तो इसके लिए भू अभिलेक और परिमाप निदेशवाले की वेबसाइट dlrs.bihar.gov.in पर जाकर डोर स्टेप डिलिवरी सिस्टम सॉफ्टवेर पर आवेदन कर सकते हैं और पेमेंट ऑन्लाइन पे कर सकते हैं जिसके बाद आने वाले समय में जमीन से जुड़ी समस्या का समधान जल्द से जल्द निकलने की उमीद उजताई जा रही है हरा कि आज के इस वीडों में वस इतना ही तब तक हे लिए धन्यवाद